हलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टू माई चानल कैसे हो आप सभी होफ़ली आप बहुत ही अच्छे होंगे आज हम बात करने वाले हैं बीबी क्रीम के बारे में वैसे तो इंडिया में काफी सारे ब्रैंड्स के बीबी क्रीम अवेलबल है बट वो इजली अवेलबल नहीं होते हैं या पोकेट फ्रेंडली नहीं होते हैं तो आज हम कुछ ऐसे बीबी क्रीम के बारे में बात करने वाले हैं जो कि पोकेट फ्रेंडली भी है और इजली अपको एवेलबल भी हो जाएंगे बीबी क्रीम की जो फुल फर्म है वो अलग-लग ब्रैंड斯 के हिसाब से अलग-लग होती क्या है BB cream actually में skincare plus makeup product होती है BB cream को हम as a makeup product use करते हैं लेकिन कहीं न कहीं ये हमारे skincare का भी काम करती है BB cream actually में 5-6 product का काम करती है moisturizer, primer, sunscreen, concealer, foundation and skin treatment का काम करती है आज हम बात करेंगे इंडिया के top 3 BB creams के बारे में आज हम जिन BB cream के बारे में बात करने वाले हैं वो है Pons BB cream, Garnier BB cream and Maybelline का clear glow BB cream सबसे पहले हम इन BB cream की price देखेंगे Garnier की जो BB cream है वो तीन साइजों में आती है पहला है 9 gram का जिसकी price है 69 रुपीश, दूसरा जो pack है वो 18 gram का है जिसकी price है 135 रुपीश और तीसरी सबसे बड़ी जो pack आती है वो है 30 gram की 165 रुपीश Maybelline की जो clear glow all-in-one BB cream है वो सिप single size में आती है 18 gram की जिसकी price है 225 रुपीश Ponds की जो BB cream है वो भी 3 size में available है पहला है 9 gram का जो की 78 रुपीश की है दूसरा है 18 gram की जो की 140 रुपीश की है और तीसरा जो last सबसे बड़ा pack है वो है 50 gram की जिसकी price है 351 रुपीश अब next हम बात करेंगे sun protection की गार्नियर में जो SPF है वो है 24, Maybelline में है SPF 21 और Ponds में है SPF 30 अब हम बात करेंगे इन BB creams के seeds के बारे में गार्नियर और Ponds वाली जो BB cream है ये single seed में आती है इन दोनों BB creams को Indian skin tone को ध्यान में रखकर बनाया गया है तो इसका यूज चाहे वो fair हो या फिर medium skin tone वाले हो इसका यूज कर सकते हैं Maybelline वाली जो BB cream है ये 3 states में available है Natural, Nude और Radiance तीनों sets almost similar है इन products की अगर self life की बात करते हैं तो Garnier और Ponds की जो self life है वो mention नहीं की हुई है और Maybelline की जो self life है वो 36 months है packaging की अगर बात करें तो तीनों similar packaging में है, tube packaging में और तीनों बहुत ही tightly और securely बंद हो जाती है जिससे leakage की कोई problem नहीं रहती है तो आप easily कहीं भी carry कर सकते हो texture की अगर बात करें तो ये तीनों ही BB creams creamy texture में है और ये claim करती है कि ये lightweight है बट मुझे जो सबसे lightweight लगा BB creams में ये सबसे lightweight था Garnier तो उसके बात Ponds और सबसे heavy जो मुझे लगा वो था Maybelline का BB cream तीनों ही BB creams medium coverage देती है ये foundation की तरह high coverage नहीं देती है जब coverage की बात आ गई है तो मैं इन तीनों BB creams को अपने hand पर demo करके आपको दिखाऊंगे आप खुदी compare कर सकते हैं सबसे पहले मैं Maybelline का BB cream यूज़ कर रही हूँ in the state 02 radiance उसके बात Ponds का BB cream यूज़ कर रही हूँ और देन गार्डियर का तीनों ही BB cream dark spot या फिर dark circle को conceal नहीं कर पाते हैं गार्डियर और पॉन्ट साली जो BB cream है वो almost same तरह से blend होती है और वो skin पे बहुत ही अच्छी तरीके से बैठ जाती है skin पे तो आपको ऐसा नहीं लगता कि आपने उपर से कोई भी make-up किया हुआ है बट यहीं चीज Maybelline में बहुत है भी लगता और आप जब देखोगे भी आइने में खुद को तो आपको लगेगा कि आपने उपर से कोई mask लगा के रखा हुआ है तो मैं कभी भी Maybelline वाली किसी को recommend नहीं करूँगी इसे खरीद के मेरी से पैसे waste हुए है मुझे actually सबसे worst जो BB cream लगी है वो है Maybelline वाली clear glow all-in-one Ponds और Garnier almost similar BB creams है इनके बस price में मुझे difference लगा बाकी सारे इनके जो functions है almost same है मैं पहले Ponds का BB cream यूज़ करती थी बट अब मुझे Garnier भी अगर यूज़ करना पड़े तो मुझे कोई problem नहीं है तो आपको भी अगर try करना है तो आप Ponds या फिर Garnier का try कर सकते हैं बट प्लीज मेबलीन का यूज़ मत कीज़गा क्योंकि ये आपके पैसे waste ही होंगे क्योंकि मेबलीन एक तो apply करोगे तब white patches हो जाता है skin पे और ये waterproof भी नहीं होता है क्योंकि जब आप Maybelline का BB cream apply करते हो और अगर आप बारिस में जाते हो या फिर face पे आपके पानी लगती है तो ये white white cream के तरह बाहर आने लगता है face में से जो की ponds और Garnier में नहीं होता है वो waterproof है आप अगर face पे पानी भी लगा रहे हो तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा जब तका face wash या फिर makeup remover से उसे remove नहीं करोगे दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो hopefully आपको अच्छा लगे और आपके लिए helpful भी हो और अच्छा लगे तो please इसे like, share और subscribe जरूर करे मिलते हैं मेरे next वीडियो में